हाँ, ऐट ग्रेड के ही अध्याय ग्यारह लेते हैं अब, क्षेत्रमिति का। और इसमें पहला प्रश्न है कि एक ऐसे घन की भुजा ज्ञात कीजिए जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल 600 वर्ग सेंटीमीटर है या सेंटीमीटर का वर्ग है। इस तरह इस तरह पढ़ते हैं। तो इसमें ले लेते हैं, माना कि घन की भुजा एल सेंटीमीटर है तो घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, घन की सभी भुजाएं एक जैसी होती हैं, तो इसमें छः पृष्ठ होंगे तो छः एल स्क्वायर हो जाएगा। और छः एल स्क्वायर का मान छः सौ ऑलरेडी पहले से दे रखा है, तो छः एल स्क्वायर बराबर छः सौ, तो छः का भाग देंगे सौ आ जाएगा। और एल स्क्वायर का जब हट और इधर दस सौ का करेंगे तो ये वर्गमूल में आ जाएगा। इसका मतलब जब वर्गमूल में से सौ का करेंगे तो दस का वर्गमूल सौ, दस का, सौ का वर्गमूल दस होता है, तो एल बराबर दस सेंटीमीटर प्राप्त हो जाता है, देख सकते हैं। अगला प्रश्न लेते हैं कि चौदह सेंटीमीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार कागज को चौड़ाई के अनुदिश मोड़कर बीस सेंटीमीटर स्क्वायर त्रिज्या वाला एक बेलन बनाया जाता है, बेलन का आयतन ज्ञात करना है। तो ये देखिए ऐसा समझ में आ रहा है कि ये चौदह सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई है, इस तरह का पहले ये आयताकार कागज है, मोड़ने के बाद इसको इस तरह कर दिया जाए तो ये चौड़ाई मुड़ी, तो ये चौड़ाई में तो अभी भी चौदह है, लेकिन वो बता रहे हैं कि त्रिज्या बीस हो गई, तो ऊपर बीस लिखा हुआ है। अब इसको हल करना ऐसा है कि कागज को चूंकि मोड़ा गया है अतः चौड़ाई बेलन की ऊंचाई होगी। अब यहाँ पर तो ऊंचाई जितनी है वो हो जाएगी चौदह है, त्रिज्या इसकी हो जाएगी बीस सेंटीमीटर, तो इसका बेलन का आयतन निकाल लेना है। बेलन का आयतन का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर एच, और इसमें सबके वैल्यू रख देना है। पाई की जगह बाईस बटे सात, आर जो है बीस सेंटीमीटर था तो बीस गुणे बीस अर्थात वर्ग की वजह से, और चौदह जो है उसकी ऊंचाई गुणा करेंगे सब आपस में तो ये सत्रह हज़ार छः सौ, लेकिन चूंकि आयतन है, आयतन में तीन बीमाएँ होती हैं तो सेंटीमीटर का घन हो जाएगा, तो सत्रह हज़ार छः सौ घन सेंटीमीटर ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले घन का आयतन ज्ञात कीजिए। तो चूंकि घन का आयतन होता है भुजा का क्यूब या भुजा का घात तीन, तो भुजा दिया है पाँच, तो पाँच की घात तीन अर्थात पाँच का तीन बार गुणा कर दीजिए, पाँच का घन होता है एक सौ पच्चीस। इस तरह ये आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि ऐसे घनाभ की ऊंचाई ज्ञात करिए जिसके आधार का क्षेत्रफल अठारह वर्ग सेंटीमीटर और जिसका आयतन नब्बे घन सेंटीमीटर है। तो जी घनाभ का आयतन होता है, यहाँ चूंकि क्षेत्रफल दिया हुआ है ऑलरेडी आधार का और, और आयतन दिया है, तो हमें पता होना चाहिए कि जो आयतन बनता है क्षेत्रफल में ऊंचाई का गुणा करने से होता है। तो यहाँ पर हमने सूत्र में लिख लिया है कि घनाभ का आयतन होगा आधार का क्षेत्रफल गुणे ऊंचाई के बराबर। अब हमें ऊंचाई चाहिए तो ऊंचाई किनारे कर लीजिए, तो इधर क्या हो जाएगा, घनाभ के आयतन में क्षेत्रफल का भाग हो जाएगा, और आयतन पहले से नब्बे दिया हुआ है और ये क्षेत्रफल अठारह भाग दे दीजिए, अठारह पंचे नब्बे अर्थात पाँच सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई आ जाएगी। चलिए अगला लेते हैं।
यदि किसी घन के प्रत्येक किनारे को दुगना कर दिया जाए तो इसके पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितने गुना वृद्धि होगी? दूसरा ये बोल रहे हैं कि इसके आयतन में कितने गुने गुना वृद्धि होगी। तो चलो शुरू करते हैं कि मानते हैं सबसे पहले कि माना कि घन की भुजा x इकाई, मतलब कोई भी सेंटीमीटर या जो भी है, तो इकाई के रूप में हम लिख लेते हैं। तो आयतन कितना हो जाएगा? आयतन होता है भुजा का तीन बार गुणा, अर्थात ये एक्स का, एक्स की क्यूब, और इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल कितने होंगे? छः होंगे। तो छः का एक्स में गुणा, एक्स स्क्वायर में गुणा हो जाएगा, चूँकि क्षेत्रफल है एक्स में एक्स का गुणा, तो छः फलक छः एक्स स्क्वायर, तो पृष्ठीय क्षेत्रफल छः एक्स स्क्वायर हो गया। अब आगे चलेंगे कि पृष्ठ, पहला जो बोल रहा है कि इसके पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितने गुना वृद्धि होगी, तो जी चलो एक्स की जगह दो लिख दो, तो छः के में जो यहाँ पे एक्स था वहाँ पे एक्स की जगह दो लगा दिया, तो दो एक्स हो गया, तो हो गया छः का दो का गुणा वर्ग हो गया तो चार, छः चौके चौबीस एक्स स्क्वायर, अर्थात आंसर आ गया चौबीस एक्स स्क्वायर। तो हम लिखेंगे इसका कि नए घन के पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितना गुना हो रहा है, छः तो पहले से रहता है, चार ही तो बढ़ा, तो छः चौके चौबीस, अर्थात चार गुना की वृद्धि हो गई। अब आयतन में देख लेते हैं, आयतन में है, आयतन जो है एक्स का क्यू था, तो यहाँ पर एक्स की जगह डबल करना है, अर्थात दो एक्स लगाना है, तो दो एक्स क्यू और दो का घन होता है आठ, तो इसका मतलब हो गया आठ, जितना एक्स क्यू था वो उसका आठ गुना हो गया, तो अर्थात आयतन में आठ गुना की वृद्धि होगी। अगला लीजिए, एक ऐसे बेलन की ऊंचाई ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर और पृष्ठीय क्षेत्रफल एक हज़ार नौ सौ छत्तीस वर्ग सेंटीमीटर है। चलिए इसको लेते हैं, तो बेलन की ऊंचाई मान लेते हैं एच, त्रिज्या ले लेते हैं, दिया हुआ है चौदह सेंटीमीटर, तो पृष्ठीय क्षेत्रफल इसका होता है, बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लेंगे, तो two pi R H plus R, ये होता है सूत्र, और ये इधर पृष्ठीय क्षेत्रफल एक हज़ार नौ सौ छत्तीस दिया है तो इसको इधर लिख लेंगे, और टू पाई आर की जगह चौदह है, एच तो ज्ञात करना है, चौदह का इसमें कर, कर दीजिए। इसको जो हल करेंगे तो देखिए इस तरह हल हो जाएगा। तो ये इधर उन्नीस सौ छत्तीस को एक तरफ कर लीजिए और अट्ठासी एच प्लस चौदह ये हो गया, इसको भाग दे दीजिए, बाएं तरफ ले लीजिए एच प्लस चौदह को, और उन्नीस छत्तीस में अट्ठासी का भाग दिएंगे तो बाईस बार जाएगा, और इस प्रकार इसको चौदह को इधर पक्षांतर कर देंगे तो एच बराबर बाईस ऋण चौदह हो जाएगा, तो इसमें से घटाएंगे तो आठ सेंटीमीटर प्राप्त हो जाता है, अर्थात ऊंचाई जो है हमारी आठ सेंटीमीटर। इधर देख लीजिए अच्छे से।
आगे लेते हैं एक मछली घर, एक्वेरियम, एक्वेरियम जिसमें मछली के बच्चे पाले जाते हैं रंगीन कलर के। तो घन घनाभ के आकार का है जिसकी बाह्य माप सत्तर सेंटीमीटर गुणे तीस सेंटीमीटर गुणे पचास सेंटीमीटर है। इसके तल पृष्ठभाग वाले फलक और पीछे वाले फलक को रंगीन कागज से ढकना है। आवश्यक कागज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। देखिए जी, ये यहाँ से शुरू करिए। पहले ले लीजिए मछली घर की लंबाई जो दी है तो एल मान लीजिए सत्तर, मछली घर की चौड़ाई बी तो वो तीस, मछली घर की ऊंचाई एच तो पचास। अब इनके क्या करना है, आधार का क्षेत्रफल निकाल लीजिए। आधार का क्षेत्रफल मतलब क्षेत्रफल का मतलब होता है लंबाई में चौड़ाई का गुणा, तो सत्तर गुणे तीस इक्कीस सौ वर्ग सेंटीमीटर आ गया। पृष्ठ का क्षेत्रफल निकाल लेना है तो बी गुणे एच अनुसार ऊंचाई के साथ चौड़ाई का गुणा कर देना है तो ये हो जाएगा तीस गुणे पंद्रह पंद्रह सौ। अब पीछे वाले फलक का क्षेत्रफल निकाल लेना है तो एल गुणे एच अर्थात सत्तर में पचास का, तो ये हो जाएगा पैंतीस सौ वर्ग सेंटीमीटर। अब कागज का कुल क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, देखिए नीचे और साइड साइड तो ये हो जाएंगे लंबाई गुणे चौड़ाई अर्थात एल बी और एल एच का, और दो बार बी एच का गुणा कर दीजिए। बी एच मतलब हो गया ये वाला, ये पृष्ठ फलक वाले को दो बार कर गुणा करके जोड़ दीजिए तो ये हमारे सारे के सारे ढक जाएंगे। तो देखिए जी इसका हो गया है इक्कीस सौ पैंतीस सौ, सबको जोड़ देना है गुणा भाग करके, ये जो आठ हज़ार छः सौ ये वर्ग सेंटीमीटर का कुल क्षेत्रफल आ जाएगा। अगला प्रश्न है कि एक घनाभ की बीमाएं साठ सेंटीमीटर, चौवन सेंटीमीटर और तीस सेंटीमीटर है। इस घनाभ के अंदर छः सेंटीमीटर भुजा वाले कितने छोटे छोटे घन रखे जा सकते हैं? तो जी ठीक है जी, बड़े वाले का पहले आयतन का वो गुणा कर लीजिए। तो बड़े वाले घनाभ का आयतन कितना है, साठ, चौवन और तीस का गुणा करेंगे तो संतानवे हज़ार दो सौ घन सेंटीमीटर आएगा। यहाँ पर वर्ग लिखा हो उसको सुधार लीजिएगा, तीन है वो, घन तीन हो जाएगा। और छः सेंटीमीटर भुजा वाले घन का आयतन ये भी छः गुणे छः तीन बार हो जाएगा तो दो सौ सोलह घन सेंटीमीटर हो जाएगा। इसमें दो लिखा हुआ है, इसको घन घन बनाना है, दो नहीं लिखना है, वर्ग नहीं लिखना, घन तीन होता है। अब इसके अंदर कितने रखे जा सकते हैं, तो बड़े घनाभ के अंदर रखे जा सकने वाले छोटे घनों की संख्या कितनी हो जाएगी, घनाभ वाला आयतन में घन वाले आयतन का भाग दे देना है। तो ये जाता है संतानवे हज़ार दो सौ में दो सौ सोलह का गुणा करेंगे तो हो जाएगा चार सौ पचास घन निकल आएंगे।
अब एक भवन में 18 बेलनाकार खंभे हैं, प्रत्येक खंभे की त्रिज्या 35 सेंटीमीटर है, ऊंचाई 5 मीटर है। नौ रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से सभी खंभों का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल पर पेंट कराने का व्यय ज्ञात करना है। तो जी खंभे की त्रिज्या दी है, देखिए आर ले लेते हैं पैंतीस सेंटीमीटर, इसको मीटर में बदल देना है तो मीटर में हो जाएगा सौ का गुणा अर्थात सॉरी सौ का भाग तो दशमलव तीन पाँच मीटर हो जाएगा और ऊंचाई ऑलरेडी मीटर में दिया हुआ है। अब बेलन अर्थात खंभे का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच, इसका इसका मान रख देना है तो यह आ जाएगा एक सौ दस मीटर का स्क्वायर। अब ये बोल रहा है इस प्रकार के अठारह खंभे हैं तो अठारह का एक सौ दस में गुणा कर देना है तो ये आ जाता है एक हज़ार नौ सौ अस्सी वर्ग मीटर। अब चूँकि एक मीटर स्क्वायर का खर्च जो होता है वो नौ रुपये दिया हुआ है तो उन्नीस सौ अस्सी मीटर स्क्वायर खर्च करने के लिए नौ का गुणा कर देना है तो ये आ जाएगा सत्रह हज़ार आठ सौ बीस वर्ग मीटर। खर्च खर्च हमेशा रुपए में आता है, ये भी सुधार लीजिएगा, मीटर स्क्वायर नहीं, यहाँ पर रुपए आएंगे। अब 21 सेंटीमीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार कागज को चौड़ाई के अनुदिश मोड़कर 30 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक बेलन बनाया गया है। बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए। बिल्कुल इसी तरह का पीछे एक प्रश्न आ चुका है। ये आयताकार कागज है, इक्कीस सेंटीमीटर चौड़ा है, मोड़ा तो देखिए चौड़ाई बेलन ऐसा हो जाएगा और बता रहे हैं जो त्रिज्या वहाँ बीस थी, यहाँ पर तीस सेंटीमीटर है, कोई दिक्कत नहीं। तो इसमें बेलन की ऊंचाई मान लेते हैं, मान क्या लेते हैं तो दिखाई दिख रहा है तो इक्कीस दिख रहा है, त्रिज्या दिख रही है तीस। अब इसका बेलन का आयतन ले लेते हैं। बेलन का आयतन का सूत्र लगा दीजिए, पाई आर स्क्वायर एच होता है। अब इसमें क्या करना है, सबका मान रख दीजिए, मान रखते ही जो कट जाए काट दीजिए, आपस में गुणा कर दीजिए तो ये आ गया उनसठ हजार चार सौ घन सेंटीमीटर। इस तरह ये पाठ पूरा हुआ। धन्यवाद।